Hello friends, welcome back in your favorite channel. I am Preeti, your host and educator, and you all are watching Easy Way to Learn with Preeti. Today we are going to start the last chapter summary, a strange wrestling match. ये है chapter 10. हमारी सप्लीमेंट्री रीडर है a pact with the sun class six. और लास्ट लेसन को डिस्क्राइब करेंगे आज हम। स्ट्रेंज wrestling match का मतलब होता है एक अनोखा पहलवानी का मैच। रेसलिंग मतलब पहलवानी, तो wrestling match से रिलेटेड है ये जो चैप्टर है। और इसमें विजय सिंह एक फेमस रेसलर है, उसकी स्टोरी हम डिस्क्राइब करेंगे। तो जो भी स्टूडेंट नए जुड़े हैं हमारे साथ, वो सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आप आने वाली जो भी नोटिफिकेशंस हैं, जो भी वीडियोस हम अपलोड करेंगे, उन सबसे रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं students. A strange wrestling match. Everybody believed that Vijay Singh, the famous wrestler, was unbeatable. हर कोई यही मानता था, यही विश्वास करता था कि विजय सिंह, जो कि एक बहुत ही बड़ा प्रसिद्ध रेसलर था, पहलवान था, उसको कोई भी बीट नहीं कर सकता था। Vijay Singh was a bit boastful at times. लेकिन कभी-कभी विजय सिंह बहुत बार जो है बोस्टफुल होता है, डिंगे मारना। वो अपनी बड़ी-बड़ी बातें, अपने मतलब कभी-कभी ऐसा होता था कि वो बहुत ज़्यादा डिंगे मारने लग जाता था अपनी पहलवानी के बारे में। Once he took it upon himself to fight a ghost. एक बार क्या होता है, उसको मौका लग, मिलता है एक फाइट करने का एक गोस्ट के साथ, एक भूत के साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। There was once a wrestler called Vijay Singh. हमारे पास एक रेसलर है जिसका नाम विजय सिंह है। A tall man with massive shoulders and muscular arms. He towered over others like a giant. Vijay Singh की बॉडी अपीयरेंस बताई है कि बहुत ही लंबा तगड़ा पहलवान था ये। मैसिव शोल्डर्स, जिसके जो शोल्डर्स थे इतने तगड़े थे, और मस्कुलर आर्म्स थी, यानी बड़ा जो हस्ट पुष्ट आपने देखा है, बड़े बड़े जो बॉडी बिल्डर्स होते हैं उनकी तरह ये दिखाई देता था, और इतना टावर की तरह लंबा था। कभी कभी ऐसा लगता था मतलब एक जेंट लुक, एक वैसे जेंट मतलब एक बहुत ही बड़ी मोस्टर टाइप जो एक बॉडी होती है उसको हम बोलते हैं, तो ये ऐसा दिखाई देता था। People said Vijay Singh, people said was a born wrestler and could beat all other wrestling wrestlers in the world. Vijay Singh के बारे में लोग कहते थे कि ये तो पैदाइशी पहलवान है और पूरे संसार के जितने भी पहलवान हैं सबको ये हरा सकता था। This पहलवान हैड बट वन शॉर्टकमिंग्स। देखिए हर किसी में कोई ना कोई शॉर्टकमिंग होती है। इस पहलवान के अंदर भी एक शॉर्टकमिंग यानी एक कमी थी, which often landed him in awkward situations. Awkward situation का मतलब होता है कि चिंता की कोई कंडीशन, यानी कभी-कभी वो अपने आप को अप, अपनी ही हरकतों की वजह से चिंता का विषय भी बना लेता था। And he was fond of boasting क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा शौक था अपनी डींगे मारने का, अपनी बड़ी बड़ी बड़ाई करने का। One day he was sitting in the market place surrounded by several young man एक दिन की बात है कि वो मार्केट प्लेस यानी बीच मार्केट में बैठा हुआ था कहीं पर पब्लिक प्लेस पे और उसके चारों ओर यंग मैन थे, युवा पीढ़ी बैठी हुई थी। After drinking many glasses of milk वहाँ पर बैठ के उसने बहुत सारे दूध के गिलास पिए और ही सडनली प्रोक्लेम्ड और फिर वो एक प्रोक्लेम्ड करता है प्रोक्लेम होता है घोषणा करना अनाउंसमेंट करना। <clears throat> क्या घोषणा करता है वो? Why are people afraid of ghost कहते हैं लोग पता नहीं क्यों भूतों से डरते हैं। I am not मैं तो नहीं डरता। I wish I met a stout ghost stout होता है तगड़ा स्ट्रोंग यानी एक रेसलर टाइप कहता है मेरी तो इच्छा है कि मैं भी एक स्टाउट गोस्ट से कभी ना कभी ज़रूर मिलूं। I will teach I would teach him a lesson ताकि मैं उसको कोई ना मतलब कोई सीख सिखा सकूँ। यानी एक गोस्ट को अब वो बीट करना चाहता था। There were murmurs of applause murmur होता है नीचे नीचे बुड़बुड़ा के बातें करना, फुसफुसाना <clears throat> और अप्लोज होते हैं वाह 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 इस तरीके से। यानी किसी की वाह वाही में बातें करना। <clears throat> तो वहाँ पर उसकी बातें सुनते ही वाह वाह करते हुए लोगों की आ, नीचे नीचे जो है फुसफुसाने की दबदबाने की आवाज़ें आती हैं as well as apprehension apprehension होता है शक करना अमंग द यंग मैन जबकि कुछ लोग इस बात पे शक भी कर रहे थे। यानी लोग डाउट भी कर रहे थे कि ऐसा थोड़ी होता है कि कोई भूत को भी हरा सकता है। If you walk alone at night through the haunted desert तो लोग कहते हैं इस बात में तो देखिए शक है कि तुम भूत को भी हरा सकते हो। अगर तुम अकेले जा सकते हो रात के समय किसी हॉन्टेड डिजर्ट यानी एक हॉन्टेड डिजर्ट किसको बोलते हैं? डरावनी जगह पर। डेजर्ट यानी रेगिस्तान में। वन ऑफ़ दैम साइड उनमें से एक ने कहा, अगर तुम हॉन्टेड डिजर्ट के अंदर जा सकते हो तो तुम ऐसा ज़रूर कर पाओगे। You are sure to meet ghost तो तुम्हें वहाँ पर ज़रूर भूत मिलेंगे। And they roam there freely वो वहाँ पर फ्रीली घूमते रहते हैं। स्ट्रेंज स्ट्राइक स्ट्राइक होता है चीख। स्ट्रेंज स्ट्राइक्स एंड मोन्स और वहाँ पर तुम्हें अजीब अजीब सी चीखने की और मोन्स होते हैं रोने की can be heard all over the place हर जगह तुम्हें इस तरीके की आवाज़ें सुनाई ज़रूर देंगी अगर तुम हॉन्टेड डेजर्ट प्लेस पर जाओगे तो। <clears throat> Can be heard all over the place. Travellers have been looted and killed. कहते हैं लोग वहाँ से जितने भी लोग ट्रैवलिंग करते हुए जाते हैं उन सबको वो लूट लेते हैं वहाँ के भूत और उनको मार देते हैं। Would you really want to go there? Vijay Singh slightly heart missed a beat or two. क्या तुम वहाँ जाना चाहोगे, वास्तव में जाना चाहते हो? विजय सिंह से वो लोग पूछते हैं। विजय सिंह जो कि अपने हार्ट को बहुत ज़्यादा शक्तिशाली मानता था, वो भी एक दो बार धड़कने लग जाता है ये सुनने के बाद। Why did he have to boast? अब वो उसको लगता है कि मुझे ऐसी डींगे तो नहीं मारनी चाहिए थी, लेकिन वो फिर भी लोगों को दिखाने के लिए कहता है yes I have heard of the haunted desert. कहता है कि हाँ मैंने उस हॉन्टेड डेजर्ट के बारे में तो सुना है। He said non nonchalantly. Nonchalantly क्या, क्या मतलब होता है? उदासीन होकर, यानी अब वो नॉन चलेंटली होकर अब उसको लगता है कि उसने कह तो दिया लेकिन उसने अब आगे क्या होगा। I think it's just a fairy tale. वो कहता है ये तो एक फेरी टेल वाली बात है, यानी एक परियों की कहानियाँ जैसे हम सोचते रहते हैं, जो जैसा ऐसा होता नहीं है। Oh no said one of his admirers. Admire यानी उसकी तारीफ करने वाला ही एक पर्सन था वहाँ पर। वो कहता है ऐसा नहीं है, इट्स ट्रू, ये सच में है, ये कोई फेरी टेल नहीं है, ये ऐसी जगह सच में है। And this place is ten miles to the west on the road of Jaisalmer. Jaisalmer Rajasthan में है। कहता है कि वहाँ से दस मील की दूरी पर वेस्ट साइड में रोड जाता है और वहाँ पर ये हॉन्टेड डिजर्ट है। The landmark is an ugly black rock. और वहाँ का लैंडमार्क क्या बताया उन्होंने, यानी पहचान क्या बताई, एक अगली ब्लैक कलर की रॉक थी वहाँ, चट्टान थी। That looks like the head of a camel, और ऐसी लगती थी जैसे कि वो एक कैमल का हेड है। Beyond that there is nothing but sand, जबकि ऐसा कुछ नहीं था, वो, वो एक सैंड ही थी, यानी रेत ही रेत था। And wilderness sand, wilderness and of course ghost. और दूर दूर तक क्या था, सिर्फ और सिर्फ भूत वहाँ पर रहते थे। Vijay Singh set out to find a ghost in the haunted desert. अब विजय सिंह ने तो सोच लिया था कि अब भूत को तो ढूंढना ही पड़ेगा हॉन्टेड डेजर्ट में। An old woman gave him a small pocket packet containing an egg and lump of salt. Lump होता है चुटकी। एक बूढ़ी औरत उसको जाने से पहले एक छोटा सा पैकेट देती है जिसमें एक अंडा और एक चुटकी नमक था। Vijay Singh met a ghost. Vijay Singh वहाँ पर एक गोस्ट से मिलते हैं। Who claimed he was his friend Natwar, और जो कि वो पहले दिखावा करने के लिए कहता है कि मैं तुम्हारा फ्रेंड नटवर हूँ। चलिए आगे पढ़ते हैं स्टोरी को। अब आगे एंट्री करता है वो गोस्ट एरिया में। Almost the entire village turned up that evening to bid farewell to Vijay Singh. लगभग जो है पूरा गांव आज शाम को इकट्ठा हुआ था किसकी फेयरवेल के लिए? विजय सिंह की फेयरवेल, विजय सिंह को अलविदा कहने के लिए। Who was ready to set out west, जो कि वेस्ट की तरफ जाने के लिए रवाना हुआ था। जस्ट देन, उसी <clears throat> समय एक ओल्ड वुमेन आती है and thrust a small packet और उसको एक छोटा सा पैकेट देती है इनटू हिज हैंड्स उसके हाथों में। And Vijay Singh started walking into the red sunset of the desert और विजय सिंह वहाँ पर डेजर्ट एरिया की तरफ जो कि छिप छिपता हुआ, जब जैसे सूर्य छिपता है ना तो रेड सनसेट दिखाई देता है, उस समय वहाँ से जाता है। एज ही वॉक जब वो जाता है द नाइट डीपेंड अब नाइट जो है और ज़्यादा गहरी हो जाती है। The moon was bright and the stars shone clearly in the Rajasthan sky अब राजस्थान का एरिया था जैसलमेर तो वहाँ पर देख, कहते हैं कि चाँद जो है बिल्कुल ब्राइट चमक रहा है स्टार्स भी चमक रहे हैं। आसमान में चाँद और तारे बिल्कुल अच्छे से चमक रहे थे। Still a few miles short of his destination अब वो अपनी डेस्टिनेशन से कुछ ही दूरी पर था। Vijay Singh remembered the old woman's packet Vijay Singh को याद आता है कि उस ओल्ड वुमेन ने उसको एक पैकेट दिया था। उसके बारे में उसको याद आता है। <clears throat> ही ओपन इट वो उसको ओपन करता है and found nothing but a lump of salt and egg वो देखता है, इसमें क्या है? इसमें तो कुछ भी नहीं है। इसमें तो बस एक एग है और कुछ एक चुटकी नमक है। The old woman was well known for her eccentricities eccentricities क्या होता है? एक्सेंट्रिसिटीज का मतलब होता है उसका जो अनोखा बिहेवियर था स्ट्रेंज बिहेवियर किसका? uh, विजय सिंह का। तो ओल्ड वुमेन जो थी वो जानती थी विजय सिंह के इस अनोखे बिहेवियर की वजह से इस वजह से उसने उसको एक एग और साल्ट दिया था। As Vijay Singh stepped into the haunted desert जैसे ही विजय सिंह जो है आगे बढ़ता है हॉन्टेड डेजर्ट में ही हर्ड अ वॉइस उसने एक आवाज़ सुनी। कैसी आवाज़ सुनता है वो? उसको लगा कि जैसे किसी ने उसको पुकारा है। Vijay Singh Vijay Singh you will get lost in the desert come this way तुम तो डेजर्ट में खो जाओगे और इधर से आओ। I am your friend मैं तुम्हारा दोस्त नटवर हूँ। At once Vijay Singh realized it was not his friend but a ghost तभी एकदम से विजय सिंह को रियलाइज भी हो जाता है कि ये मेरा कोई दोस्त नटवर नहीं है, बल्कि कोई भूत है। ट्राइंग टू साउंड ब्रेव लेकिन वो अपने आप को पीछे करते हुए उसने मतलब कोशिश की कि गोस्ट के सामने वो ब्रेव बना रहे, उसको शो ना होने दे कि वो डरा हुआ है। तो वो अपने आप को बहादुर दिखाते हुए कहता है वेर आर यू तुम कहाँ हो मेरे प्यारे दोस्त? It's dark and I can not can not see you कि बहुत अंधेरा है, मैं तुम्हें देख ही नहीं पा रहा हूँ। मेरे पास आओ and show me the way और मुझे रास्ता बताओ। लाइक ऑल गुड रेसलर्स दूसरे अच्छे रेसलर्स की तरह विजय सिंह भी अपने दुश्मन के दिखाना नहीं चाहता था।
लेकिन उसका साइज अब उसको देख के उसको भापना चाहता था, उसकी पावर को पहले जांचना तोलना चाहता था कि वो कैसा दिखाई देता है। Soon the ghost appeared at his side. अचानक से जल्दी से वहाँ पर गोस्ट उसके सामने आ जाता है। Vijay Singh peered into his face. Vijay Singh उसके चेहरे की तरफ झांकता है एंड डिक्लेयर्ड और कहता है, you are just a plain lying ghost. तुम तो एक बेवकूफ़ से प्लेन एरिया की गोस्ट दिखाई दे रहे हो मुझे। Anyway now I don't have a walk all night. चलो कोई बात नहीं, लेकिन मेरी यहाँ पर पूरी रात आ, मुझे चलने की ज़रूरत नहीं है। I was longing to meet you. मेरी तो तमन्ना थी बस तुमसे मिलने की। Not just to insult, not used to insults. The ghost was taken aback. Taken aback का मतलब होता है हैरान हो जाना, क्योंकि आमतौर पर जो है गोस्ट को आदत नहीं थी कि कोई उसकी भी इंसल्ट कर सकता है। उसको तो बस यही लगता था कि सब लोग गोस्ट को देखते ही डर जाते हैं। अब आगे क्या होता है, People generally started back in horror. लोग आमतौर पर जो है भूतों को देख के डर जाते हैं। When they met him, जब भी वो भूतों से मिलते हैं। They often fainted. जब कई बार तो क्या होता है लोग बेहोश भी हो जाते हैं। But here was this unfeeling creature. लेकिन यहाँ पर तो ये अनफीलिंग, यानी इसके अंदर तो ऐसा लग रहा था कि इस जीव के अंदर तो कोई फीलिंग ही नहीं है। Claiming he wanted to meet a ghost, और ऊपर से ये दावा कर रहा है कि ये तो एक भूत से मिलना ही चाहता था। It didn't make sense. उसको मतलब ये अजीब सी बात लगी। Really I don't know why you long to meet me, the ghost said. Ghost कहता है सही में, वास्तव में तुम मुझसे मिलना चाहते थे। That proves, said Vijay Singh in a bored voice. Vijay Singh अब मतलब इस तरीके से बोलता है जैसे वो बोर हो गया है। हाँ ऐसा ही था। That you are a stupid ghost, लेकिन तुम तो एक स्टूपिड गोस्ट हो। The least a ghost can do is to read a man's thought. <clears throat> However a worthless ghost like you is better than no ghost. कहते हैं कि तुम्हारे जैसे भूत जो कि एक इंसान के थॉट को आसानी से पढ़ लेते हैं, ऐसा लगता था, जबकि एक वर्थलेस गोस्ट यानी तुम्हारे जैसे भूत से तो ना भूत होना ही अच्छा है। The fact is, और सच्चाई तो यही है, I am tired of wrestling with man, कि मैं तो अब इंसानों से रेसलिंग करते करते थक गया था। I want to fight a ghost, इसीलिए मैं चाहता था कि अब भूतों से मैं रेसलिंग स्टार्ट करूँ या मैं किसी भूत से रेसलिंग करना चाहता था। The ghost was speechless. अब गोस्ट जो है स्पीचलेस हो जाता है, यानी उसकी तो बोलती ही बंद हो जाती है, क्या बोल रहा है। <clears throat> Marshalling the ghostly wits, marshalling होता है अरेंज करना, अपने आप को अपने तैयार करना। His ghostly wits, ghostly मतलब भूतिया, विट होता है सूझबूझ, बुद्धि। He made an attempt to look Vijay Singh scornfully in the eye, मतलब वो विजय सिंह की तरफ जो है <clears throat> उनकी आँख, अब वो तो इन बातों से उसकी आँखों में अपने लिए तिरस्कार यानी अपमान उसको दिखाई दे रहा था। <clears throat> फ्रैंकली, सच में, he said, you don't appear all that strong to me. तुम्हें नहीं लगता कि मैं तुम्हारी तरह, मतलब मैं स्ट्रोंग हूँ? अपीयरेंसेस कैन बी डिसेप्टिव। वो कहता है कि जैसा हमें लोग दिखाई देते हैं उससे तो धोखा भी हो सकता है। विजय सिंह ने कहा, टेक योर ओन केस, तुम अपने बात पर आओ। You claim to be Natwar, तुम तो बोल रहे थे कि तुम नटवर हो। Though actually you are a rascal of a ghost, जबकि तुम तो एक बेवकूफ़ भूत हो। If you doubt my strength, अगर तुम्हें मेरी स्ट्रेंथ पर शक है, let me give you a demonstration of it. Demonstration होता है किसी चीज़ को प्रदर्शित करना। तो चलो, चलो कि <clears throat> कहता है कि चलो इस बात को प्रूव करते हैं, प्रूव करके दिखाओ अगर तुम्हें लगता है ना कि तुम स्ट्रोंग हो, शक्तिशाली हो। Part two, Vijay Singh demonstrated his strength by crushing what the ghost thought was a piece of rock. Vijay Singh ने अपनी स्ट्रेंथ को, अपनी पावर को शो करने के लिए, प्रदर्शित करने के लिए क्या क्रश करके दिखाया? क्रश मतलब तोड़ना, है ना, रॉक के टुकड़े को, जिसको गोस्ट ने सोचा था कि ये रॉक का टुकड़ा है। The ghost avoided a wrestling bout with Vijay Singh but decided to conquer him through cheating. Ghost ने जो है रेसलिंग के मैच को तो अवॉइड कर दिया, यानी उसको तो किसी तरीके से टाल दिया विजय सिंह के साथ, लेकिन डिसाइड किया कि वो अपनी <clears throat> जीत ही डिसाइड करेगा, कॉन्क्योर हिम थ्रू चीटिंग, किसी भी तरीके से चीटिंग करके। He invited Vijay Singh to be his guest for the night. अब वो इनवाइट करता है विजय सिंह को अपने घर पे अपनी रात, एक रात उसको एज अ गेस्ट। आगे पढ़ते हैं। Vijay Singh picked up a piece of rock from the sand. Vijay Singh ने सैंड का एक टुकड़ा लिया, एक छोटा सा टुकड़ा जो कि चट्टान का टुकड़ा लग रहा था। टेक दिस, और कहता है इसको लो। He offered it to the ghost, वह गोस्ट को देता है। एंड स्क्वीज इट हार्ड, और कहता है इसको हार्डली स्क्वीज मतलब रगड़ना, स्क्वीज निचोड़ के रख देना बिल्कुल hardly. It is filled with fluid, इसके अंदर फ्लूइड है। See if I am wrong, देखो अगर मैं गलत हूँ। While the ghost tried to squeeze the rock first with one hand then with both. पहले तो गोस्ट ने कोशिश की उस रॉक के टुकड़े को एक हाथ से तोड़ने की और फिर दूसरे हाथ से कोशिश करते हैं। Vijay Singh stealthily, stealthily took out the egg from his pocket. Vijay Singh क्या करता है, स्ट्रिक्टली होता है छिपाया हुआ, है ना, छिप कर। टुक आउट द लेग, तभी एक एग निकालता है उसकी पॉकेट से, जो उसकी पॉकेट में ओल्ड लेडी ने दिया था। Vijay Singh snatched the rock, Vijay Singh ने उस रॉक के टुकड़े को छीन लिया उससे, from the ghost and placed it between both hands, और अपने दोनों हाथों के बीच में उसको रखता है। एंड स्क्वीज्ड, और उसको स्क्वेज्ड होता है निचोड़ के रख देना। At first the yellow yolk oozed from around his fingers. अब उसने अंडा लिया हुआ था तो अंडे के अंदर से येलो कलर का जो पार्ट निकलता है, योक बोलते हैं उसको, वो उससे निकलना स्टार्ट हो जाता है <clears throat> अराउंड हिज फिंगर्स, उसकी फिंगर्स के आसपास। And the crack crackling of the egg shell, और एग के सेल का क्रैकिंग जो पार्ट था, created the illusion of the stone being crushed, और ऐसा लग रहा था कि स्टोन को उसने क्रश किया तो उसमें से वो निकल कर बाहर आया है। The ghost was so astonished he did not notice Vijay Singh bending to clean his hands with sand and disposing of the telltale. Telltale क्या होता है, जो कुछ भी मतलब उसने हाथ में लिया था। विजय सिंह जो है मतलब गोस्ट को तो हैरान कर देता है, गोस्ट को इम्प्रेस कर देता है वो, गोस्ट भी हैरान हो जाता है, ये क्या कर दिया इसने, कैसे चट्टान के टुकड़े को स्क्वेज कर दिया। तो पावरफुल तो है, विजय सिंह से वो इम्प्रेस होता है और विजय सिंह नीचे झुक के अपने हाथों को साफ करने के लिए सैंड उठाता है। Vijay Singh then picked up another piece of rock, फिर वो एक दूसरा टुकड़ा लेता है रॉक का, and gave it to the ghost, और उसको गोस्ट को देता है। <clears throat> विदाउट अ वर्ड, बिना कुछ कहे, द गोस्ट टुक इट, गोस्ट उसको ले लेता है, felt it and peered at it, और उसको देखता है, उसके अंदर झाँक की कोशिश करता है झाँकने की। Vijay Singh put his hand into his pocket, अब विजय सिंह अपने हाथ को अपनी पॉकेट में डालता है। Take out the lump of salt, अब वो जो उस ओल्ड लेडी ने उसको लंप ऑफ साल्ट दिया था वो निकालता है। This is only a stone, कहता है ये तो एक स्टोन है। प्रोटेस्टेड द गोस्ट, गोस्ट ने उसका दावा किया कि ये तो सिर्फ एक जो है प्रोटेस्ट होता है, दावा करना, कहता है ये तो एक स्टोन है। And anyway it is too dark to see, और बहुत ज़्यादा अंधेरा हो गया है, दिखाई भी नहीं दे रहा है। Never heard of a ghost who can't see in the dark, remarked Vijay Singh. Vijay Singh हैरान हो जाता है और कहता है कि मैंने पहली बार सुना है कि गोस्ट को भी अंधेरे में दिखाई नहीं दे रहा। That stone which you hold in your hand contain salt, कहता है तुमने जो अपने हाथों में जो स्टोन ले रखा है वो और कुछ नहीं है, साल्ट है। क्रम्बल इट, क्रम्बल होता है तोड़ना। एंड सी, इसको तोड़ो और देखो। Again the ghost try to crush the stone, और अब दोबारा से गोस्ट ने उसको तोड़ने की कोशिश की, बट इन वेन। वेन का मतलब होता है सब व्यर्थ में जाता है, कुछ भी नहीं होता उससे। He handed over the stone to Vijay Singh, वो विजय सिंह को उसको वापस दे देता है।
The ghost was now beginning to doubt his ghostly powers. अब दो बार, तीन बार ऐसा हुआ कि गोस्ट को अब अपनी पावर पर ही शक होने लग गया था, है ना। <clears throat> Denying beginning to doubt his ghostly powers, यानी अब उसको लग रहा था कि सच में मैं कहीं मेरी जो भूतिया ताकत है वो ख़त्म तो नहीं हो गई है। I can see that you are not going to be a worthy opponent. मैं देख सकता हूँ कि तुम्हारे uh, पास जो है ओपोनेंट होता है uh, विरोधी, तुम्हारा जो प्रतिद्वंदी है वो तुम्हारे लायक नहीं है। What is the use of wrestling with a weakling whom I can floor in a minute. अब जो है विजय सिंह कहता है उसको कि ऐसे मैच का क्या फ़ायदा, जिस जो मतलब मुझे जिसको मैं मिनटों में हरा सकता हूँ, मिनटों में उसको फर्श पर धूल चटा सकता हूँ, ऐसे RWRESTLING MATCH का क्या फ़ायदा। यानी उसको अपना जो ओपोनेंट है वो सही नहीं लगता है। सो सेइंग, ऐसा कहते हुए Vijay Singh casually crumbled the lump of salt, और वो जो उसके हाथ में बोलते बोलते वो जो साल्ट का टुकड़ा था उसको वो क्रम्बल तोड़ देता है, लंप ऑफ साल्ट को। And let the stone drop in the darkness, और उस स्टोन को ड्रॉप कर देता है, अंधेरे में ही फेंक देता है। He held out his hand and commanded the ghost to taste the powdered stone, और वो जो भूत था उसको वो <clears throat> टेस्ट करने के लिए उस पाउडर स्टोन यानी उस नमक के टुकड़ा देता है। अब आगे क्या होता है, मैसमेराइज्ड, मैसमेराइज्ड होता है किसी चीज़ से हम इम्प्रेस हो जाना। Mesmerised with the पहलवान्स extraordinary strength the ghost did as he was told. अब देखिए जो भूत था वो पूरी तरीके से विजय सिंह की पावर से, उसकी स्ट्रेंथ से, उसकी स्ट्रॉन्गनेस से प्रभावित हो जाता है, मैसमराइज हो जाता है। उसकी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो मतलब अनोखी जो स्ट्रेंथ थी उसकी, तो वो वैसा ही करता है जैसे उसको कहा जाता है। Alarm shot through him, this man could easily vanquish, vanquish होता है हराना, him in a wrestling bout in the dark. कहता, सोचता कि इसको अंधेरे में हराना पॉसिबल ही नहीं है। बट परहैप्स शायद he could be tricked in other ways, शायद इसको दूसरे तरीके से जो है धूल चटाई जा सके या हराया जा सके। एज्यूमिंग अ सर्वाइल मैनर, यानी एक सर्वाइल मैनर होता है किसी चापलूसी वाले मैनर से, चापलूसी वाले ढंग से वो कोशिश करता है। द गोस्ट सेड, गोस्ट कहता है, friend Vijay Singh, it is an honour to meet a man like you. मेरे लिए बड़े सम्मान की बात है कि मैं तुम्हारे जैसे बहादुर आदमी से मिला हूँ। I admit to being defeated, और मैं अपनी हार स्वीकार करता हूँ। But where will you go tonight, लेकिन तुम आज रात कहाँ जाओगे? रेस्ट इन माई हाउस, मेरे घर पर आराम करो।
You can leave tomorrow, तुम कल जा सकते हो। Now thoroughly elated, elated होता है खुश हो जाना। अब जो है विजय सिंह पूरी तरीके से उसके उत्तर से खुश हो जाता है। I can not refuse your hospitality. Hospitality होता है किसी का स्वागत करना, किसी की आवभगत करना। कहता है वो उसके आवभगत को मना नहीं कर पाया। But tomorrow you will go with my with me as my prisoner. कहता है लेकिन तुम्हें कल मेरे साथ मेरा कैदी बनकर जाना पड़ेगा। I must display the trophy of my victory to my people. मैं मेरे जो लोग हैं उनको तुम अपनी जीत के लिए तुम्हें एक ट्रॉफी के रूप में दिखाना चाहता हूँ। The ghost bowed in agreement. Bowed होता है झुककर स्वीकार करना, यानी वो उस समझौते को स्वीकार कर लेता है। But silently vowed to kill, लेकिन वो अंदर ही अंदर जो है वो मतलब प्रण भी लेता है, टू किल, निश्चय करता है विजय सिंह को मारने का आज रात के time. He led him to his house in the cave. वो अपनी गुफा में अपने घर पर ले जाता है। एक गुफा के अंदर जहाँ वो रहता था वहाँ विजय सिंह को लेकर जाता है। Vijay Singh kept awake at night. Vijay Singh जो है रात को जागता रहता है। He cleverly duped the ghost. <clears throat> अब देखिए उसको विजय सिंह को मनाने के लिए वो अब चालाकी से, जो गोस्ट था वो क्या करता है, चालाकी से उसको झांसा देता है अपनी बातों का। ड्यूप्ड होता है झांसा देना अपनी गुफा में। The ghost believed that, ghost को विश्वास था विजय सिंह वाज अनबीटेबल, विजय सिंह को नहीं हराया जा सकता। He ran away leaving all his property which made Vijay Singh wealthy for him for life. वो अपनी सारी प्रॉपर्टी, अपने सब कुछ जो है विजय सिंह के लिए छोड़कर चला जाता है, जो कि विजय सिंह की धन दौलत उसकी लाइफ बन जाती है उससे, wealthy for life. The ghost fed him dry fruits. अब गोस्ट जो है उसका स्वागत करता है, लोट ऑफ मिल्क, उसको बहुत सारा दूध देता है। And later led him a luxurious bed to sleep on. उसको ड्राई फ्रूट्स खिलाता है, उसको दूध देता है और बाद में उसको एक लग्जरी, एक आराम वाले बिस्तर पर सुलाता है। Complete with pillows and bolsters. Pillows यानी तकिए, बोल्स्टर्स होते हैं जो राउंड में, राउंड पिलो बोलते हैं उसको, बोल्स्टर्स कहा जाता है। तो वहाँ पर काफ़ी जो है लग्जरी बेड था। But Vijay Singh lay awake, लेकिन विजय सिंह जागता है, listening to the snores of the ghost, क्योंकि गोस्ट जो था वो खराटे मार रहा था। In the middle of the night, रात के बीच में, ही स्लिप्ड ऑफ the bed, वो बेड से चुपचाप निकल जा, उठ जाता है। And he placed a bolster in the centre of the bed, और वो अपने लेटने वाली जगह पर बेड के बीच में बोल्स्टर रख देता है। बोल्स्टर यानी round pillow. Throwing over it a Coverlet to make it look exactly like a sleeping man. यानी इस तरीके से ढक देता है उस जगह को, अपनी जो मिड में बेड का जो मिड पार्ट था, जैसे कि एक सोते हुए आदमी, मतलब उसको देख के ऐसा ही लग रहा था कि जैसे एक आदमी सो रहा है। Having done this he crouched watchfully in a dark corner. यानी ऐसा ऐसा करने के बाद वो इस तरीके से झुक के, क्राउच्ड होता है झुकना, झुककर वॉचफुली देखता है ध्यान से, इन अ डार्क कॉर्नर, एक अंधेरे कोने में। Sure enough just before the break of dawn, अभी सूरज मतलब सुबह का समय नहीं हुआ था। The ghost approach the bed, ghost जो है बिस्तर से उठता है। Armed with a stout club, stout club होता है उसके हाथों में, आर्म्ड मतलब उसके हाथ के अंदर क्या था, स्टाउट क्लब एक मोटा सा डंडा, मोटा सा लठ बोल सकते हो आप, मोटा डंडा था उसके हाथ में। वो खड़ा होता है। He brought the club down on what he thought was Vijay Singh head. वो क्यों लेकर आता है, वो उस डंडे को, उस जो मोटा डंडा लेकर आता club down on what he thought, वो उस जगह पर मारना स्टार्ट करता है जहाँ पर उसको लगा था कि ये विजय सिंह का सिर है। Not hearing even a groan, groan होता है कोई भी चीख, उसको मतलब कोई चीख सुनाई नहीं देती। एज if in disgust, उसको लगता है कि डिस्गस्ट मतलब दुख होना, दुख। ग्रोन होता है कराहना, उसको किसी भी तरह की कराहने की आवाज़ सुनाई नहीं देती, जैसे मतलब उसको बीट कर रहा है मोटे डंडे से। Threw back his coverlet and sat up, और वो कोवरलेट मतलब पूरी जहाँ तक चादर थी ऊपर से नीचे तक, वो हर जगह उसको मारता है और बैठ जाता है। डिस्टर्ब्ड बाय द नॉइज, शोर से परेशान होकर the ghost peered from under his bed clothes to see the strong man stretching his arms above his head head and yawning. मतलब वो उस वहाँ पर जो शोर हो रहा था उस शोर से वो डिस्टर्ब होता है और गोस्ट झाँक कर देखता है, peered from under his bed clothes, अपने बेड के कपड़ों से, टू सी, ये देखता है कि स्ट्रॉन्ग मैन जो था वहाँ पर विजय सिंह, उसने अपनी बाजू फैलाई हुई थी अबो हिज हेड, उसके हाथ से ऊपर, एंड यानिंग, और वो यान कर रहा था, वासी ले रहा था। फॉर अ मोमेंट, एक मोमेंट के लिए तो मतलब एक क्षण के लिए, द गोस्ट टर्न रिजिड, मतलब ऐसा देख के कि अभी भी वो उबासी ले रहा है उसका, और उसने इतनी बुरी तरह इतने मोटे लट से उसको मारा था स्टाउट क्लब से, तो एकदम से गोस्ट जो है वो रिजिड हो जाता है, रिजिड विद शोक, रिजिड होता है जम जाना, वो हैरान हो जाता है, शोक हो जाता है। फ्रेंड गोस्ट, मेरे भूतिया दोस्त, there are insect in your cave, कहता है कि तुम्हारी इस गुफा में बहुत सारे इंसेक्ट्स हैं। Said Vijay Singh in a complaining voice, और वो कंप्लेन करते हुए बोलता है, here I am, यहाँ पर मैं था, I was enjoying the sweetest कहता है मुझे तो इतनी अच्छी इतनी प्यारी नींद आई हुई थी। And I have had in years, ऐसा लग रहा था मैं जैसे काफ़ी सालों बाद सोया हूँ। And there comes this insect to trouble me, और यहाँ पर कुछ इंसेक्ट आया था, मैं कोई इंसेक्ट आया था मुझे परेशान करने के लिए। आई डिस्टिंक्टली काउंटेड, मैंने कई बार काउंट किया, seven flapping of its wings, मतलब सात बार ऐसा लगा जैसे वो इंसेक्ट मुझे काटने की कोशिश कर रहा था, ऐसा मुझे महसूस हुआ। कंप्लेन कर रहा है वो ये सारी। It has not bitten me, उसने मुझे काटा नहीं, बट इट्स मोस्ट अनोइंग, लेकिन बहुत अनोइंग था, वो परेशान करने वाला था। The ghost panicked, panic those seven blows would have reduced any other man to pulp. Pulp होता है गुद्दा, यानी वो जो गोस्ट जो है वो पैनिक हो जाता है, घबरा जाता है एकदम से कि जैसे उसने सात बार मारा था उसको इतने मोटे डंडे से, इतने बुरी तरीके से मारने के बाद तो कोई नॉर्मल जो इंसान होता है, अदर मैन होते हैं, उनका गुद्दा निकल जाता, यानी उनकी हड्डी पसली एक हो जाती। There is no safety near a formidable wrestler like this. Formidable होता है भयंकर, टेरिबल, कहता है इस भयंकर रेसलर के जैसा इतना जो खतरनाक रेसलर है उसके सामने तो मेरा बचना, मेरा खड़ा रहना सही नहीं है, मतलब उसको अपनी सेफ्टी महसूस नहीं होती है वहाँ पर। And he thought and fled from the cave leaving behind all his ill gotten wealth. अब वो ये सब, सब सोचता है और वहाँ से फ्लैड भाग जाता है फ्रॉम द केव, उस गुफा से, और अपने पीछे अपनी जितनी भी उसने बुरी आदतों की वजह से या बुरे कामों से जो भी वेल्थ, धन दौलत उसने कमाई थी वो सब वहीं छोड़ जाता है। It took several camels from the village to remove the property Vijay Singh had acquired. Vijay Singh ने जितनी धन दौलत वहाँ पर उस गुफा से इकट्ठी की, कुछ कैमल्स की मदद से वो गांव लेकर आता है उस सारी प्रॉपर्टी को। And he return much of it to the rightful owners, और उसने कुछ प्रॉपर्टी को तो जो जिनकी जो प्रॉपर्टी थी वो उनके मालिकों को वो रिटर्न कर देता है। And he went specially to the old women, और वो स्पेशली उस बूढ़ी औरत का धन्यवाद करता है फॉर हर इनवैल्यूएबल गिफ्ट, उसका जो कीमती तोहफा उसने उसको दिया था। And asked for her granddaughter's hand in marriage, और उसकी पोती का हाथ वो अपने साथ मैरिज के लिए मांगता है। Then forth, thenceforth, thenceforth यानी तब से, Vijay Singh was more careful about boasting. अब उस टाइम के बाद से विजय सिंह ने आगे अपनी जो कमी थी यानी बोस्ट मार करना, डिंगे मारना, उस पर काबू किया, कंट्रोल किया। इट इज सेड दैट, ऐसा कहा जाता है, no traveller was ever troubled again in the haunted desert, कि उस टाइम के बाद कोई भी ट्रैवलर हॉन्टेड डेजर्ट के अंदर जाते हुए किसी को किसी भी तरीके की ट्रबल यानी प्रॉब्लम का सामना दोबारा नहीं करना पड़ा। इंदिरा डेविड इसकी हमारी राइटर हैं।
होपफुली आप सबको जो है चैप्टर समझ आ गया होगा, बहुत अच्छे से मैंने डिस्क्राइब किया है। तो स्टूडेंट्स, यहाँ हमारा six class NCERT supplementary reader chapter 10 complete होता है और इसी के साथ हमने एनसीईआरटी की जो सिक्स क्लास की दोनों बुक्स कंप्लीट कर ली हैं। A strangewrestling match, एक अनोखा रेसलिंग का मैच हमने आज कंप्लीट किया है। नेक्स्ट, अ, जो है वीडियो में आप देखेंगे एनसीईआरटी क्लास 7 चैप्टर, अ, स्टार्ट करेंगे हम। दोनों बुक्स को की सीरीज आएगी, तो चैप्टर नेम के साथ आप सर्च कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका पूरा जो है लिंक आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नया इंटरेस्टिंग और, अ, वैल्यूएबल टॉपिक आपके लिए, आपके लिए लेकर आएँगे। तो हमेशा कनेक्टेड रहिए easy way to learn with Preeti के साथ और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव सभी के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।